Hello Everyone, इस चैनल की एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। सो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक multi purpose battery बना के दिखाऊंगा, जिसपे से जो है आप लगभग फोर फोर वोल्ट, एट वोल्ट और ट्वेल्व वोल्ट की पावर सप्लाई आसानी से ले सकते हो। और उसके बाद फ्रेंड, इसको मैंने बनाया है वो rechargeable भी है, क्योंकि इसको आप रिचार्ज भी कर सकते हो और उसको रिचार्ज करने के लिए आपको किसी भी तरह के बीएमएस सर्किट वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यार वीडियो को प्लीज़ मैं बोलता हूँ यार वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना फ्रेंड, क्योंकि अगर आप वीडियो को लास्ट तक नहीं देखोगे और आप इसको बनाओगे तो काफ़ी ज़्यादा खतरा हो सकता है। तो इसकी वजह से मैं आपको पहले ही वार्निंग दे रहा हूँ कि आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो यार चलो वीडियो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड, सबसे पहले हमको चाहिए नाइन वोल्ट की कुछ बैटरीज, जो कि यार पूरी तरह से डिस्चार्ज हो गई, यानी यूज की हुई बैटरी चाहिए हमको। देन उसके बाद इसका जो ऊपर का टॉप होता है प्लस और माइनस का पॉइंट का यानी प्लग होता है, उसको हमको निकालना है। आप चाहो तो यार जो नॉर्मल प्लग मिलता है उसको भी आप यूज़ कर सकते हो, पाँच पाँच रुपये में मिलता है दुकान पर। लेकिन मैं यार इस पुरानी बैटरी से यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि अभी ये बैटरी किसी काम की नहीं है, क्योंकि ये बैटरी rechargeable नहीं होती है। सो फ्रेंड, यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर तीन प्लग निकाल लिए हैं। सो फ्रेंड, अभी हमको चाहिए यार कुछ अट्ठारह छः सौ पचास जो मॉडल नंबर की बैटरी होती है वो चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पर मेरे पास छः बैटरीज हैं। आप चाहो तो यार तीन बैटरी से भी सेम प्रोसीजर के हिसाब से आप इसको बना सकते हो। देन फ्रेंड, मैंने इन सभी को जो यहाँ पर पैरेलल में कनेक्ट कर दिया है, प्लस प्लस माइनस माइनस, जिसके मैंने यहाँ पर तीन पेयर बनाए हैं। यहाँ पर देख सकते हो दो दो बैटरी के। और उसके बाद इसको डबल साइड टेप की मदद से मैं यहाँ पर प्लस और माइनस की सीरीज में यहाँ पर इन तीनों बैटरीज को जो कनेक्ट कर दूंगा। इन तीनों बैटरीज को जो हमें डबल साइड ट्रांसपेरेंट टेप होता है उसकी मदद से चिपका रहा हूँ। आप चाहो तो यार glue gun का भी उपयोग कर सकते हो यहाँ पर, या फिर नॉर्मली टेप से भी बांध के रख सकते हो इसको। सो फ्रेंड, यहाँ पर देख सकते हो मैंने तीनों को चिपका दिया है। और फ्रेंड, इसको मैंने यहाँ पर सीरीज़ में कनेक्ट किया है। तो यार प्लस माइनस प्लस की जो सीरीज़ होती है उसके हिसाब से मैंने यहाँ पर कनेक्ट किया है। यहाँ पर देख सकते हो माइनस प्लस माइनस और उसके बाद दूसरे साइड में प्लस माइनस प्लस। तो इस तरह की सीरीज़ में आपको कनेक्ट करना है। देन फ्रेंड, यहाँ पर जैसे मैं आपको कनेक्ट करके बताता हूँ, एक सौ इनकी सीरीज़ को जो है कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने माइनस और प्लस को कनेक्ट कर दिया है और सेम उसको अपोजिट करेंगे और उसके बाद माइनस और प्लस, और कुछ इस तरह से इसको कनेक्शन हम देंगे। सो, इसका डायग्राम भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में दे दूंगा, तो वहाँ से आपको इसका पूरा नॉलेज मिल जाएगा कि मैंने इसको किस तरह से कनेक्ट किया है। सो फ्रेंड, चलो अभी इसके आगे के कनेक्शंस करते हैं। सो फ्रेंड, यहाँ पर देखते हो मैंने एक साइड में प्लस और एक साइड में यहाँ पर माइनस का कनेक्शन कर दिया है। इसको आप यहाँ पर बड़ी ही आसानी से देख सकते हो। जो यहाँ पर सेपरेट वाला था वहाँ पर मैंने कनेक्ट किया है, ठीक है। यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना कि यार ये दोनों प्लस और माइनस के वायर जो है आपस में कनेक्ट ना हो यार, इस बात का जो है काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना फ्रेंड्स। सो फ्रेंड, चलो यार इसके लिए एक बॉक्स बना लेते हैं जिसमें हम इस बैटरी को रख सकें। तो उसके लिए मैं यहाँ पर पुराने सनबोर्ड होता है उसका उपयोग करने वाला हूँ और उसके मदद से जो है इस बैटरी के लिए मैं एक बॉक्स बनाने वाला हूँ। और इसको जो है मैं यार कटर से आसानी से कट कर सकता हूँ, क्योंकि सनबोर्ड है बहुत नरम होता है और अच्छे से कट हो जाता है। आप इसके जगह पर कार्डबोर्ड का भी उपयोग कर सकते हो। फ्रेंड, यहाँ पर देख सकते हो मैंने बॉक्स रेडी कर दिया है। तो यार चलो इसको कनेक्शन करते हैं। तो जो हमारा दो वायर थे यहाँ पर रेड वाला और माइनस वाला, तो जो हमारा ट्वेल्व वोल्ट का पावर सप्लाई कनेक्ट करेगा।
देन फ्रेंड अभी आगे का कनेक्शन करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो मैं एक और वायर जो है यहाँ पर कनेक्ट कर रहा हूँ माइनस का, और उसके बाद एक और छोटा सा वायर मैं यहाँ पर बीच में कनेक्ट कर रहा हूँ, जो एक है प्लस का। ठीक है फ्रेंड, आप यहाँ पर देख सकते हो जो रेड वाला वायर है वो है प्लस का और ब्लैक वाला माइनस का है। और सेम जो है दूसरे साइड में यहाँ पर एक और प्लस में कनेक्ट कर रहा हूँ। तो बेसिकली आप जब इसके डायग्राम को देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं किस तरह से कनेक्शन कर रहा हूँ। ठीक है, सो यहाँ पर देख सकते हो कि मैं इन दोनों वायर्स को जो यहाँ पर साथ में टैग कर दूंगा, जिस पे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 3.7 वोल्ट। यहाँ से आपको 3.7 वोल्ट की यहाँ पर आउटपुट मिल जाएगा और उसके बाद दूसरे वाले में यहाँ पर यहाँ पर 8 वोल्ट का आउटपुट मिल जाएगा। सो बेसिकली इन इसका जो है नेगेटिव वायर ब्लैक वाला ही है। ठीक है, सो यहाँ पर देख सकते हो मैं आपका कनेक्ट पूरा क्लियरली बता रहा हूँ फ्रेंड, आपको वीडियो देखोगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। सो फ्रेंड अभी मैं इसको जो है बॉक्स के अंदर अच्छी तरह से फिट कर देता हूँ। यार बॉक्स देख सकते हो कितना परफेक्टली मैंने बनाया है, जिससे जो है यार पूरा अच्छे से इसके अंदर परफेक्टली फिट हो जाएगा। सो फ्रेंड अभी यहाँ पर देखते हो ये जो फिक्स हो चुका है और उसके बाद हमको कुछ यहाँ पर कंपोनेंट्स चाहिए, एक LED चाहिए और उसके वन के का रेसिस्टेंस चाहिए और देन उसके बाद फ्रेंड हमको एक डायोड चाहिए I N four three four double zero seven वाला। ठीक है, देन फ्रेंड यहाँ पर हमको एक twelve volt D C connector भी चाहिए। आप ए वाला या फिर दूसरा कोई भी डी सी कनेक्टर यूज़ कर सकते हो। सो फ्रेंड अभी चलो यार इसके सर्किट कंप्लीट कर लेते हैं। तो उसके लिए पहले हमको जहाँ पर प्लस वाला है, यहाँ पर फीमेल कनेक्टर में, वहाँ पर हमको एक रेसिस्टेंस कनेक्ट करना है। देन उसके बाद LED है, तो यार रेसिस्टेंट और LED का जो प्लस वाला कनेक्ट, प्लस वाला जो पॉइंट है उसके ऊपर हमको यहाँ पर रेसिस्टेंस कनेक्ट कर देना है। कुछ इस तरह से यहाँ पर आप कनेक्ट करके बता रहा हूँ। देन फ्रेंड सेम उसमें ही जो इसका एनोड साइड होता है डायोड का, उसको मैंने कनेक्ट किया है। देन उसके बाद फ्रेंड यहाँ पर माइनस वाले वायर में कनेक्ट करके मैं डायरेक्ट जो जो डीसी फीमेल कनेक्टर से आया है माइनस वाला, तो उसमें मैं यहाँ पर कनेक्ट कर दूंगा कुछ इस तरह से। और फ्रेंड हमारा चार्जिंग मॉड्यूल यहाँ पर रेडी हो चुका है। और फ्रेंड मैं आपको बता दूं यार, इस चार्जिंग मॉड्यूल हंड्रेड परसेंट वर्क करता है। तो अगर आप वीडियो को ध्यान से देखोगे तो मैं आपको लास्ट में इसका एक प्रूफ भी बताया हूँ और दूसरा प्रूफ भी बताया हूँ। तो यार प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि आपको इसका नॉलेज मिल जाएगा। इसमें आप किसी भी तरह का बीएमएस का ज़रूरत नहीं पड़ने वाला है। तो इस इन LED और इस 12 वोल्ट का जो है यहाँ पर डीसी फीमेल कनेक्टर करने के लिए मैं यहाँ पर इसको एक होल बना दूंगा और होल बनाने के बाद इसको अंदर में लगा दूंगा। तो यहाँ पर इसके 12 वोल्ट का डीसी कनेक्टर मैंने इसके अंदर लगा दिया है। उसके बाद जो LED है उसको भी मैं इसके अंदर लगा के Feviquick से चिपका दूंगा परमानेंटली, ताकि ये जो है हिले नहीं। और फ्रेंड यहाँ पर ध्यान रखना है कि कोई भी वायर जो है आपस में टच ना हो, इसका ध्यान यार काफ़ी ज़्यादा आपको रखना है, क्योंकि ये जो है अट्ठारह छः सौ पचास मॉडल में की बैटरी होती है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होती है। तो चलो यार बारह वोल्ट कनेक्शन कर लेते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पर डायोड का जो है कैथोड साइड होता है उस साइड में प्लस वाला कनेक्ट कर दूंगा, जो 12 वोल्ट जिस पे मैंने लिखा था फ्रेंड, वहाँ पर मैंने कनेक्ट कर दिया है। और उसके बाद जो यहाँ पर माइनस वाला वायर है 12 वोल्ट का, वो जो है हमारा जो डायरेक्टली जो माइनस वाला कनेक्शन आया था जो हमारे 12 वोल्ट डीसी कनेक्टर से, वहाँ से हम जो है इसको ऐड कर देंगे, यानी सोल्डरिंग कर देंगे। सो फ्रेंड अभी चलो इसको एक और कनेक्शन करते हैं। तो उसके लिए पहले हमको जो अलग अलग पावर सप्लाई चाहिए, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर तीन नाइन वोल्ट की बैटरी के प्लग निकाले थे।
और जो ऊपर का टॉप वाला पीस था जो हमारा बॉक्स पैक करेगा तो उसके ऊपर मैंने कुछ इस तरह से होल बनाए हैं। सो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हो। और उसके बाद इस प्लग को जो है इस तरह से रखने के बाद मैं इसको Feviquick की मदद से अच्छी तरह से यहाँ पर चिपका दूंगा, ताकि ये जो है हिले नहीं और अच्छी तरह से एक जगह पे परमानेंटली फिक्स हो जाए। और यह Feviquick से काफ़ी अच्छी तरह से चिपक जाता है, यहाँ पर glue gun का उपयोग ना करें। सो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हो मैंने चिपका दिया है। और फ्रेंड एक और काम करना है, इस पर पहले हमको सोल्डरिंग लगा लेनी है, क्योंकि जब इस पर सोल्डरिंग लगाएंगे यार तो हमारा वायर कनेक्शन जो काफ़ी अच्छी तरह से हो जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर सोल्डरिंग लगा दिया है। Then friend चलो यार 3.7 वोल्ट की पावर सप्लाई को पहले कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो जिस पर मैंने 3.7 वोल्ट लिखा था उसको मैंने यहाँ पर टेप निकाल दिया है। और टेप निकालने के बाद उसका प्लस वाला साइड में पहले यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ। आप किसी भी साइड आप प्लस माइनस कनेक्ट कनेक्शन कर सकते हो, बस आपको ध्यान में रखना है कि एक ही साइड में आप प्लस करो और एक साइड में माइनस करो। तो यहाँ पर देख सकते हो प्लस माइनस मैंने कनेक्शन कर दिया है। तो अभी एट वोल्ट का कनेक्शन करते हैं, तो उसके लिए यहाँ पर रेड वाला वायर जो था उसको मैं यहाँ पर एक ही था, तो इसके लिए जो हमारा माइनस वाला था वो ब्लैक वाला वायर, तो उसको मुझे यार एक जंप करके मैंने उस पर कनेक्ट कर दिया है। और यहाँ पर एट वोल्ट का जो यहाँ पर प्लस वाला था उसको भी मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है, जिससे हमको एट वोल्ट का आउटपुट मिल जाएगा। अभी ट्वेल्व वोल्ट का कनेक्शन करते हैं, तो यहाँ पर जो लास्ट में तीसरा वाला प्लग बचा हुआ था उसके ऊपर मैंने कनेक्ट कर दिया है। और जो यहाँ पर कैथोड साइड में था डायोड के, उसको साइड में मैंने कनेक्ट कर दिया कैथोड के साइड में। और जो दूसरा था माइनस वाला वो डायरेक्ट पावर सप्लाई पर मैंने कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। सो अभी यहाँ पर पूरा सर्किट कंप्लीट हो चुका है। अभी मैं इसके ऊपर glue gun लगा दूंगा ताकि ये जो है अच्छी तरह से फिक्स हो जाए, एक जगह पे हिले नहीं। अभी हम बैटरी को जो है पैक कर देते हैं। हमारी बैटरी यहाँ पर फुल्ली रेडी हो चुकी है फ्रेंड, और हमारा काम जो यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। अभी हम चलो इसको टेस्टिंग करते हैं। सो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हो मैंने इसको कंप्लीट कर दिया है, Feviquick की मदद से इसको चिपका दिया है, परमानेंटली फिक्स कर दिया है। Then friend यहाँ पर थोड़ा सा पार्ट निकला हुआ था तो उसको मैंने कट करके निकाल दिया है। सो फ्रेंड अभी यहाँ पर ये जो है पार्ट पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो अभी मैं इसके आगे टेस्टिंग करके दिखाता हूँ कि जो किस तरह से वर्क करता है फ्रेंड। सो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हो कि मैं पहले इसके ऊपर सभी मार्किंग कर देता हूँ कि किस तरह से क्या क्या है, कहाँ कहाँ से हमको कितना वोल्ट का आउटपुट मिलने वाला है और चार्जिंग कौन सा है और चार्जिंग LED इंडिकेटर कौन सा है, वो भी मैं यहाँ पर मार्किंग कर देता हूँ। सो फ्रेंड यहाँ पर ये सभी कंप्लीट हो चुका है। और उसके बाद फ्रेंड चलो अभी इसका जो है फाइनल टेस्टिंग करते हैं हम लोग। तो फ्रेंड आपको याद ही होगा कि मैंने जो है एक ट्वेल्व वोल्ट की बैटरी बनाई थी, कुछ इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हो। और ये बैटरी में मैंने जो है सेम इसी तरह का चार्जिंग कनेक्शन किया था। और फ्रेंड इस बैटरी को बनाया यार काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया और इस बैटरी को हमने तीन से चार बार चार्ज भी किया है, ठीक है। और ये बैटरी जो है काफ़ी अच्छा लाइट भी देती है फ्रेंड, यहाँ पर देख सकते हो यार। इसको काफ़ी टाइम से मैं यूज़ भी कर रहा हूँ, जब से मैंने बनाया तब से इसको यूज़ कर रहा हूँ और तकरीबन तीन से चार बार मैंने इसको चार्ज भी कर चुका है। और सेम जो इसी तरह का सर्किट जो है जो मैंने बनाया है इसी तरह का सर्किट इसमें भी लगा हुआ है, जिसमें मैंने यार कोई भी बीएमएस वगैरह नहीं लगाया था। आप उस वीडियो को देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। सो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हो मैं आपको टेस्ट करके बता रहा हूँ, हमारे यहाँ पर बैटरी चार्ज हो रही है, ठीक है। Then friend इस पर मैं अपने चैनल की यहाँ पर लोगो लगा देता हूँ, तो यहाँ पर आप देख ही सकते हो।
सो फ्रेंड उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो कि यार मैं यहाँ पर फिर से एक बार चार्जिंग का टेस्ट करके बता रहा हूँ फ्रेंड। ये जो है मैं ये नहीं कहूँगा कि यार हंड्रेड परसेंट सेफ़ है, लेकिन अगर आपके पास बी एम एस सर्किट नहीं है तो आप इस तरह से जुगाड़ जो है उपयोग कर सकते हो और यार अच्छी तरह से वर्क करता है। लेकिन इसको चार्जिंग टाइम यार बहुत ज़्यादा लगता है। इसको चार्ज करने के लिए तकरीबन आपको सात से आठ घंटे के लिए चार्जिंग पे लगाना होगा, क्योंकि इसकी पावर सप्लाई बहुत कम मिलेगी, क्योंकि मैंने यहाँ पर वन की का रेजिस्टेंस यूज़ किया है। फ्रेंड मैंने बहुत सारी वीडियो देखे जिस पर डायरेक्टली बताते हैं कि ट्वेल्व वोल्ट डीसी कनेक्टर जो होता है उससे डायरेक्ट चार्ज कर दो, लेकिन यार उससे चार्ज करना उतना सेफ नहीं होता है। इसलिए मैंने आपको ये सर्किट बना के बताया है जो कि यार उससे तो सेफ ही रहेगा फ्रेंड। और यहाँ पर मैं आपको seven seven five D C motor होता है उसको भी यहाँ पर चालू करके यहाँ पर स्टार्ट करके मैं दिखा रहा हूँ फ्रेंड। ये जो यार काफ़ी ज़्यादा स्पीड से घूम रहा है, यहाँ पर मेरा कैमरा कैप्चर नहीं कर पा रहा है इसकी स्पीड को। मेरे दोस्त मैं एक बार फिर से बता देता हूँ कि यार ये तरीका जो हंड्रेड परसेंट सेफ़ तो नहीं है, लेकिन यार डायरेक्टली ट्वेल्व वोल्ट से चार्ज करना उससे तो यार ज़्यादा सेफ़ ही है ये फ्रेंड। सो फ्रेंड अगर आपको यार वीडियो पसंद आ रही हो तो यार प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना फ्रेंड। और अगर आपको इस तरह का जुगाड़ पसंद आया तो यार हमारी इस वीडियो को शेयर भी कर देना। और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो यार प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना फ्रेंड। सो फ्रेंड मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।